दोस्तों अगर आपको अकाउंट्स जॉब इंटरव्यू में इस प्रकार की मैनुअली रसीद बुक देके और ये बात बोली जाए भी आप इस वाउचर की विद डिस्काउंट के समेत टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करके बताओ, या फिर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको कोई भी दिया जा सकता है, आपको केवल ये एंट्री करनी है। या फिर आपसे ये बात बोली जाए भी आपको इस टाइप की मैनुअली एक रसीद तैयार करनी है, पाँच हजार रुपये की रसीद होनी चाहिए जिसमें दो सौ रुपये का Cash discount भी होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आके जो ज़्यादातर नए फ्रेशर अकाउंटेंट होते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं भी ये हमारे से पूछा क्या जा रहा है, क्योंकि इन्होंने इस टाइप की अगर उन्होंने कोई प्रैक्टिकल तरीके से टैली सॉफ्टवेयर को या किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को नहीं सीखा है तो यहाँ पर जाके उनको कंफ्यूजन पैदा हो जाती है भी इसकी एंट्री हम कहाँ पे करनी है, रिसिप्ट वाउचर में एंट्री करेंगे या फिर इसकी पेमेंट वाउचर में एंट्री होगी, तो काफ़ी सारा माइंड में उनके सस्पेंस बना रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये सारी बातें मैं प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ भी इस वाउचर की एंट्री को हम प्रैक्टिकल तरीके से किस प्रकार करेंगे। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, टैली के नए ऑपरेटर हो, टैली सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, कोई भी इस वीडियो का स्टेप स्किप किए बगैर। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक तो जरूर कर ही देना, साथ में दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारे आने वाले हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों वाउचर को देखते ही सबसे पहले तो आपको इस बात का अंदाजा लगाना है भी ये जो रिसिप्ट वाउचर है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ रसीद बुक, यानी कि रिसिप्ट वाउचर, ये रिसिप्ट वाउचर में एंट्री होगी। तो जो ज्यादातर नए स्टूडेंट होते हैं इसको रसीद बुक को देखते वो इसी समझते हैं रसीद का मतलब हो गया रिसिप्ट, और वो आंख मीच के इसकी रिसिप्ट वाउचर में एंट्री कर देते हैं। तो जबकि आपको इसको अच्छी तरीके से समझना है भी ये जो रसीद बुक है वो किसके द्वारा इश्यू करी गई है, यानी कि अगर वो हमारी कंपनी के द्वारा इश्यू करी गई है या हमारे सप्लायर्स के द्वारा हमें इश्यू की गई है, तो ये आपको समझना है। अब ये आपको कैसे पता चलेगा, तो सबसे पहले हम चलते हैं हमारे सॉफ्टवेयर पे। अब जैसा कि हमारे टैली सॉफ्टवेयर में हमारी कंपनी ओपन है, अगर हमारी कंपनी की बात करें तो हमारी कंपनी का नाम है जो श्याम ट्रेडिंग कंपनी। तो इसका मतलब हमारी जो कंपनी है वो श्याम ट्रेडिंग कंपनी है। अगर इस रिसिप्ट को देखा जाए तो रिसिप्ट को इश्यू करने वाला कौन है, सुमित ट्रेडर्स न्यू, यानी कि ये सुमित ट्रेडर्स ने श्याम ट्रेडिंग कंपनी यानी कि हमारे को इश्यू किया है। किसके अगेंस्ट में, हो सकता है हमने इसको कोई एडवांस पेमेंट करी हो या फिर हमने इससे पहले कोई सामान परचेज करके रखा हो, ये दोनों में कुछ भी बात हो सकती है। लेकिन अब हमें एक बात तो तय होगी कि हमने सुमित ट्रेडर्स न्यू को भुगतान किया, उसके अगेंस्ट में हमें ये सुमित ट्रेडर्स न्यू की तरफ से ये रिसिप्ट हमें मिली है। तो अगर बात करें सुमित ट्रेडर्स न्यू की तरफ से, तो सुमित ट्रेडर्स न्यू की तरफ से तो ये रिसिप्ट बन गया और श्याम ट्रेडिंग कंपनी यानी कि हमारी कंपनी के द्वारा ये पेमेंट वाउचर बन गया।
अब यहाँ तक एक बात तो तय होगी, अब ये हमारा रिसिप्ट वाउचर न होने की बजाय हमारा पेमेंट वाउचर होगा और इस पेमेंट वाउचर में हमारी जो रसीद संख्या ये, ये रहेगी। अब बात हम करते हैं डिस्काउंट की। तो डिस्काउंट का मतलब हो गया अभी हमने जो पेमेंट करी है वो चार हजार आठ सौ रुपए की करी है, यानी कि अड़तालीस सौ रुपए की करी है और हमें दो सौ रुपए का इसमें Cash discount भी मिला है। तो अब इसका मतलब भी हमने एक तरीके से उनको पांच हजार रुपए की पेमेंट कर दी, लेकिन पांच हजार रुपये उन्होंने जो कैश हमने जो उनको दिया, नगद जो हमने पेमेंट करी है वो चार हजार आठ सौ रुपये ही करी है। तो इसकी एंट्री हम किस तरीके से करेंगे, हम सुमित ट्रेडर्स को चार हजार आठ सौ रुपये से डेबिट करना है या फिर पांच हजार पूरे से डेबिट करना है, इस बात को हम प्रैक्टिकली तरीके से टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री के साथ समझते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे एंट्री करने के लिए वाउचर पे। तो आप सबसे पहले आपको मैं लेजर दिखा देता हूं जिसमें हमारी सुमित ट्रेडर्स न्यू, हमने इस कंपनी से यानी कि सुमित ट्रेडर्स न्यू से एक इनवॉइस हमारे पास आया, यानी कि हमने गुड्स कुछ परचेज किया हुआ है, उसी के अगेंस्ट हम पेमेंट दे रहे हैं। तो ये दो मई दो हज़ार इक्कीस का ये इनवॉइस है और ये जो रिसिप्ट है ये भी दो मई दो हज़ार इक्कीस की, यानी कि ये जो रिसिप्ट है ये मैनुअल रूप से जनरेट की हुई है, हाथ से ये बनाई हुई रसीद बुक है। तो इसकी एंट्री करने के लिए हम गेटवे ऑफ टैली पर आएंगे, वाउचर पर हम आएंगे और वाउचर पे आने के बाद अब हमारी पेमेंट है और पेमेंट के लिए हम एफ फाइव का यूज करेंगे। तो अब आप देख रहे हो पेमेंट वाउचर जैसे हमने किया तो यहाँ पर जो वाउचर नंबर है वो हमें यहाँ पर लिखना है। तो अब हमें यहाँ पर इसको ऑटोमेटिक की बजाय मैनुअल करना पड़ेगा। तो मैनुअल करने के लिए गेटवे ऑफ टैली पे अल्टर पर आएंगे, वाउचर टाइप पर आएंगे और हम इसमें से सिलेक्ट करेंगे पेमेंट वाउचर को और ऑटोमेटिक के बजाय यहाँ से हम कर देंगे मैनुअल और जो प्रिवेंट डुप्लीकेट्स है इसको भी कर देंगे इससे कि हमारी जो एक ही नंबर की जो रिसिप्ट है अगर हम दोबारा उसको पोस्ट करने की कोशिश करें तो हमें वार्निंग मिलनी चाहिए और वो एक्सेप्ट भी नहीं होनी चाहिए। पेमेंट वाउचर पे जाएंगे। अब यहाँ पर देख रहे हो हमारा वाउचर नंबर यहाँ आ जाएगा। अब ये जो रसीद संख्या है इक्कीस सौ अठानवे की, इक्कीस सौ अठानवे। तो दोस्तों अगर यहाँ पर जहाँ पे अभी सुमित ट्रेडर्स नाम आपको दिखाई दे रहा है, अगर इसकी जगह नाम होता है श्याम ट्रेडिंग कंपनी और यहाँ पर कोई किसी और पार्टी का या अगर किसी कस्टमर का नाम होता तो इसका मतलब ये हो गया ये जो रसीद बुक है ये श्याम ट्रेडिंग कंपनी के द्वारा इशू करी गई है। किसको इशू करी गई है उसका नाम हमें यहाँ पर मैनुअल रूप से अगर आप कंप्यूटराइज इशू कर रहे हो तो ऑटोमेटिक नाम यहाँ पर आ जाएगा। तो ये श्याम ट्रेडिंग कंपनी के लिए रिसिप्ट वाउचर बन जाता। अब ये पेमेंट वाउचर है तो हम सिलेक्ट करेंगे सुमित ट्रेडर्स न्यू को और हम अब जो अमाउंट हमें डेबिट करनी है वो करेंगे पूरी पांच हजार रुपए से। पांच हजार रुपये हम डेबिट करेंगे और अगेंस्ट रेफरेंस पूछेगा तो अगेंस्ट रेफरेंस में जो हमारा एक इनवॉइस इनसे आया हुआ है दो मई का, अब चार हज़ार छः सौ पचास, अब पेमेंट हम कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपये की, यानी कि जो बाकी की जो अमाउंट है वो हम किसी दूसरे इनवॉइस जो हमें आना है, यानी कि जो पार्टी का इनवॉइस हमारे पास आया नहीं है, सामान आया नहीं, उसके अगेंस्ट में हम एडवांस कर रहे हैं। तो उसके अगेंस्ट में हम एक बार यहाँ से इनको न्यू रेफरेंस कर देंगे। अब न्यू रेफरेंस में हम एक बार कुछ भी जीरो जीरो करके रख देंगे ताकि जब भी इनका इनवॉइस आएगा तो यहाँ पर हम उनका इनवॉइस का नंबर डाल देंगे। अभी हमें नहीं ये पता नहीं का जो हमारे पास इनवॉइस आएगा उसका नंबर क्या रहेगा। तो चार हज़ार छः सौ पचास रुपये तो जो इनवॉइस ये था इसके अगेंस्ट में पूरा हो चुका है और जो तीन सौ पचास रुपये ये एक्स्ट्रा हो गया। तो इस तरीके से ये टोटल पाँच हज़ार रुपये की अमाउंट है जो डेबिट हो जाएगी। और अब हमें डिस्काउंट मिला है, तो अब हमारा डिस्काउंट मिला है तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारी कंपनी के लिए एक तरीके की इनडायरेक्ट इनकम हो गई है। तो यहाँ पर हमें एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा Cash discount रिसीव के नाम से। तो एल सी का शॉर्टकट हम यूज करेंगे अगर आपके पास नहीं बना हुआ है तो। तो Cash discount रिसीव और इसको हम रखेंगे इनडायरेक्ट इनकम में, और उस पर जीएसटी तो लगी नहीं है तो इसको जीएसटी को हम करेंगे नॉट एप्लीकेबल और इस लेजर को करेंगे एक्सेप्ट। अब उसके बाद में यहाँ पे जो डिस्काउंट हमें मिला वो दो सौ रुपये का मिला है, तो दो सौ रुपये हम करेंगे। अब जो पेमेंट हमने दी है कैश, अब कैश हमारा चार हज़ार आठ सौ रुपये का। तो इस तरीके से ये इसकी एक जर्नल एंट्री बन जाएगी भी Sumit traders account debit five thousand से, Cash discount receipt दो सौ रुपये से और कैश है जो चार हज़ार आठ सौ रुपये से। और इस वाउचर को भी हम करेंगे यहाँ पर एक्सेप्ट। तो इस तरीके से हम इस वाउचर की प्रैक्टिकल एंट्री करेंगे। तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। और ये भी जल्दबाजी के अंदर केवल रसीद देके, अब कई बार अगर इंग्लिश के अंदर ये प्रिंटेड होती तो यहाँ पर ये रिसिप्ट वाउचर भी लिखा हो सकता है। तो ये जरूरी नहीं है भी रिसिप्ट वाउचर है तो ये एंट्री रिसिप्ट वाउचर में ही होगी। तो ये रिसिप्ट वाउचर है कौन सी कंपनी की, आपकी कंपनी की है तो रिसिप्ट वाउचर में होगी। अगर आपको किसी सामने वाले पार्टी की तरफ से, यानी कि जो आपके सप्लायर्स हैं उनके द्वारा अगर आपको मिली है तो ये आपके लिए Paymentvoucher में एंट्री होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज एक वीडियो को लाइक देके जरूर जाना। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो वो भी जरूर कर लेना, ताकि हमारे आने वाली इसी प्रकार की नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।